सो गाइस देखो, ये एक electric scooter है और इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी नाइस एंड स्टाइलिश डिज़ाइन है इसका। अगर आप इसको रोड पे चलाओगे तो कोई समझ ही नहीं पाएगा कि ये एक electric scooter है। बिल्कुल एक पेट्रोल scooter के जैसा इसका डिज़ाइन बनाया गया है। दोस्तों, इसकी कीमत ऑन रोड पे करीबन फिफ्टी थाउजेंड के आसपास पे है। इंडिया में सिर्फ यही एक electric scooter है जिसके अंदर पे फाइव बैटरी है। आप देख सकते हो इसकी जो हेडलाइट की डिज़ाइन है वो काफ़ी स्टाइलिश डिज़ाइन है। ये हेलोजन बल्ब है, एलईडी नहीं है। बिल्कुल एक पेट्रोल scooter के जैसा डिज़ाइन है। अब देखो दोस्तों, इसकी जो फ्रंट की डिज़ाइन है वो बिल्कुल एक पेट्रोल scooter के जैसा ही आप देख पाओगे। इसके सामने की जो सस्पेंशन है वो डुअल टेलीस्कोपिक फॉर्क सस्पेंशन आप देख पाओगे। एक पेट्रोल scooter का भी सामने का सस्पेंशन ऐसा ही होता है। आप देख रहे हो आपके सामने है। सामने एंड पीछे दोनों टायर ही आप ट्यूबलेस देख पाओगे। सामने की टायर की जो साइज है वो 3.0010 का साइज आप देख पाओगे। इसकी फ्रंट की जो व्हील साइज है वो 254 mm का है। Front tyre pressure 22 PSI alloy wheels. सामने की जो ब्रेकिंग है यहाँ पे आप ड्रम ब्रेक देख पाओगे। इस scooter पे तो बहुत सारा लोड नहीं रहेगा, इसलिए कंपनी सामने पे कोई डिस्क ब्रेक यूज़ नहीं कर रहा है। स्पेशली दोस्तों ये टू सीट का scooter है, इस scooter पे दो ही लोग बैठ सकता है। चलिए दोस्तों आप इसकी मीटर कैपेसिटी को देख लेते हैं। इसकी जो मीटर कैपेसिटी आप देख रहे हो काफ़ी स्टाइलिश मीटर कैपेसिटी है। यहाँ पे सब कुछ डिजिटल आप देख पाओगे। इसकी टॉप स्पीड है 35 किलोमीटर पर आवर की, उससे ज़्यादा ये रफ्तार नहीं पकड़ सकता है। बिल्कुल एक पेट्रोल scooter के जैसे इसकी हैंडल कैपेसिटी आप देख पाओगे। यहाँ पे देखो हॉर्न, इंडिकेटर एंड पास का बटन आप देख पाओगे और यहाँ पे भी हॉर्न है और यहाँ पे हेडलाइट का स्विच भी है। scooter के सामने पे जैसा थोड़ा सा जगह होता है कि कुछ सामान आपकी ज़रूरत है सामान यहाँ पे आप रख सकते हो, वैसा ही जगह यहाँ पे भी आप देख पाओगे। इसकी मोटर पावर जो है वो 250 वाटेज का है और एक बार फुल चार्ज करने के बाद ये करीबन 70 किलोमीटर तक चल सकता है। पीछे की दोस्तों जो सस्पेंशन है वो डुअल सस्पेंशन आप देख पाओगे। इसका एक बार फुल चार्ज का मतलब ये एक यूनिट electric लेता है, यानी कि दोस्तों सिर्फ सेवन रुपया पे इस scooter के दौरान आप 70 किलोमीटर तक जा सकते हो। पेट्रोल scooter के अंदर जहाँ पे उसकी इंजन रहता है उस जगह पे ही इस scooter के अंदर इसकी बैटरी रहता है। V R L A battery type है इसका। इसके पीछे की टायर की जो साइज़ है वो 3.0010 का साइज़ आप देख पाओगे। ट्यूबलेस टायर, दोनों टायर ही ट्यूबलेस टायर है। पीछे की टायर की जो प्रेशर है वो 34 PSI का है। एक ख़ास चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे देखो इसकी पीछे की जो टायर है उसके पास पे ये एक लॉक सिस्टम है। इसको लॉक करने से आपकी scooter की पीछे की टायर पूरी तरह लॉक हो जाएगी। ये आपके scooter की सेफ्टी के लिए कंपनी दे रहा है। इसके पीछे की जो ब्रेकिंग है वो भी ड्रम ब्रेक आप देख पाओगे।
दोस्तों, इस scooter की जो वेट है, जो कैपेसिटी है, उसके हिसाब से इस scooter पे कोई भी डिस्क ब्रेक की ज़रूरत नहीं है। एक पेट्रोल scooter के जैसा ही यहाँ पे भी आप ड्रम ब्रेक देख पाओगे। इसकी कार्ब वेट है 93 केजी, इसकी लोड कैपेसिटी है 75 केजी। इसकी बैकलाइट की डिज़ाइन को देखो, काफ़ी नाइस बैकलाइट की डिज़ाइन है और ये एलईडी आप देख पाओगे। इस scooter के सीट के नीचे आप 10 लीटर की स्टोरेज देख पाओगे। कोई भी गियर या क्लच नहीं है, scooter के जैसा ही एक्सीलेटर दबाते ही ये scooter चल पड़ेगा। बैटरी के एक सेट पे ये करीबन 30,000 किलोमीटर तक चलेगी, उसके बाद इसकी बैटरी ख़राब होगी। कोई भी पॉल्यूशन का चांस नहीं है। इंजन बाइक के तरह इसका कोई वाइब्रेशन भी नहीं है। एक फैमिली scooter के तरह इसको आप बिल्कुल खरीद सकते हो। सो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक एंड शेयर करना, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.